हेलो दोस्तों, क्रिप्टो न्यूज़ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, क्रिप्टो न्यूज़ में आज की सबसे पहली खबर की ओर हम रुख करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि कॉइनबेस जो कि एक सिक्योर प्लेटफॉर्म है, जहां पर हम बहुत ही आसानी से क्रिप्टो करेंसीज जैसे कि बिटकॉइन, इथेरियम, इन मतलब इन सभी को खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं और साथ ही स्टोर भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये प्लेटफॉर्म भी अब एनएफटी यानी कि नॉन फंजिबल टोकन निकालने जा रहा है। दोस्तों, हम आपको बता दें कि नॉन फंजिबल टोकन वो होता है जैसे मान लो कि कोई हिस्टोरिकल कलेक्टिबल्स है जिसके नाम का वर्चुअल टोकन बना दिया जाता है और फिर उसे आप डिजिटली खरीद कर उसका वर्चुअल ओनरशिप ले सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, सचिन तेंदुलकर के बैट का डिजिटल टोकन लोगों के लिए अवेलेबल कर दिया जाए तो दोस्तों जो भी ये नॉन फंजिबल टोकन खरीदेंगे वो उसका मतलब वर्चुअल ओनर हो जाएगा। तो आपको बता दें कि यूएस क्रिप्टो एक्सचेंज यानी कि जो कॉइनबेस है वो कॉइनबेस एनएफटी लॉन्च कर रहा है। तो दोस्तों, इस प्लेटफॉर्म पर बायर्स और सेलर्स जो है वो इथेरियम बेस्ड डिजिटल कलेक्टिबल्स खरीद और बेच सकते हैं। कंपनी ने मंगलवार को ही ये घोषणा की है और ये कॉइनबेस एनएफटी जो है वो दोस्तों ऐसी उम्मीद लगाई जा रही है कि इस साल के अंत तक लॉन्च हो जाएगी। दोस्तों, क्रिप्टो न्यूज़ की अगली खबर ये है कि स्ट्राइप जो कि एक आयरिश अमेरिकन फाइनेंशियल सर्विस है और दोस्तों ये इंटरनेट बिजनेस यानी कि ई कॉमर्स के लिए पेमेंट प्रोसेसिंग प्लेटफॉर्म है, वो बिटकॉइन छोड़ने के अब तीन साल बाद पेमेंट के लिए एक क्रिप्टो टीम बिल्ड कर रहा है, यानी कि पेमेंट प्रोसेस के लिए एक क्रिप्टो टीम बना रहा है। तीन साल पहले बिटकॉइन से पीछे हटने के बाद स्ट्राइप क्रिप्टो करेंसी के फील्ड में फिर से प्रवेश करना चाहता है, यानी कि फिर से इस फील्ड में एंटर करना चाहता है। यूएस फिनटेक जियांट स्ट्राइप जो है वो अपने यूजर्स के लिए एक ब्लॉकचेन टीम हायर कर रहा है जिससे कि यूजर्स क्रिप्टो पेमेंट्स कर सकेंगे। वहीं स्ट्राइप की वेबसाइट पर एक जॉब लिस्टिंग पेज के मुताबिक फर्म जो है वो क्रिप्टो सेक्टर में चार एक्सपीरियंस्ड स्टाफ इंजीनियर्स को हायर करना चाहती है। इन इंजीनियर्स को वेब, मोबाइल यूआईएस से लेकर बैकएंड, पेमेंट्स और आइडेंटिटी सिस्टम्स, इन सभी का काम सौंपा जाएगा। दोस्तों, आपको हम बता दें कि स्ट्राइप 2014 में बिटकॉइन को एक्सेप्ट करता था, लेकिन चार साल बाद इसके स्लो ट्रांजैक्शन और इसके बढ़ते फीस के कारण बिटकॉइन से अपना समर्थन वापस ले लिया था। दोस्तों, क्रिप्टो न्यूज़ की इस कड़ी में अब तीसरी खबर की ओर हम बढ़ते हैं। फेमस इन्वेस्टर माइकल बरी ने कहा है कि शिबा इनू जो है वो पॉइंटलेस है, यानी कि वह बेकार है, व्यर्थ है। माइकल बरी ने इस सप्ताह के अल्ट मार्केट के डाउन ट्रेंड को देखते हुए, यानी कि जो अल्टरनेटिव कॉइन्स है उसके वो जो अभी डाउन हुआ है उसके मार्केट को देखते हुए उन्होंने ये कहा है कि मीम कॉइन के जो इन्वेस्टर्स हैं, मतलब जो भी मीम कॉइन्स में जो इन्वेस्ट करते हैं, उन लोगों ने डोज कॉइन से अपना फोकस हटा लिया है। दोस्तों, हाल ही में इन्वेस्टर और former hedge fund manager Michael Burry ने शिबा इनू को पॉइंटलेस बताकर उसकी आलोचना की है। हालांकि क्रिटिक्स यानी कि जो आलोचक हैं उन्होंने माइकल के इस बात को डिसमिस कर दिया है। वहीं दोस्तों, हम आपको बता दें कि इस साल के शुरुआत में डोज कॉइन को भी कुछ ऐसी ही आलोचनाएं झेलनी पड़ी थी, लेकिन दोस्तों उसके बाद डोज कॉइन की वैल्यू काफ़ी ज़्यादा बढ़ी थी, ये तो हम सभी जानते ही हैं। हालांकि यह संभावना नहीं दिख रहा है कि शिबा इनू का भी डोज कॉइन की ही तरह इसका जो वैल्यू है, वैल्यू जो है वो भी बढ़ेगा। दोस्तों, क्रिप्टो न्यूज़ में हम बढ़ते हैं अपनी अगली खबर की ओर। कुछ समय के लिए दोस्तों क्रिप्टो इंडस्ट्री में कई लोगों ने ये सोचा था कि पॉलीगन जो है वो एक डिजिटल, जो कि एक डिजिटल कॉइन है, इसके पास इथेरियम किलर जो कि एक फेमस टाइटल है, इथेरियम किलर मतलब ये एक फेमस टाइटल है, उसे सीज यानी कि जब्त करने का मौका है लोगों के पास। हालांकि इसके नेटवर्क में जो रिसेंट चेंजेस हुई है और जिस तरह से इसे बनाया गया, इसे देखकर अनुमान लगाया जा रहा है कि ये शायद बिल्कुल ही बंद हो सकता है। दोस्तों, हम आपको बता दें कि अभी बीते दिन यानी कि 12 अक्टूबर के आसपास पॉलीगॉन स्कैन ने अपने डेली के ट्रांजैक्शन में 6 मिलियन से अधिक यानी कि लगभग 30 लाख तक की शार्प यानी कि तीव्र गिरावट दिखाई है। और ये तब हुआ जब पॉलीगॉन के क्लाइंट डेवलपमेंट टीम ने फाउंडेशन नोड्स के लिए मिनिमम गैस की कीमत वन गवे से बढ़ाकर थर्टी गवे करने का फैसला लिया था, मतलब एक गवे से बढ़ाकर डायरेक्ट तीस गवे का करने का फैसला लिया था। वहीं इस पर पॉलीगन्स जो है संदीप श्रीनाथ जो है उन्होंने बताया कि स्कैमर्स से लड़ने के लिए गैस की कीमतों में इतना मतलब इतनी ज़्यादा जो है वृद्धि की गई थी, लेकिन ट्रांजैक्शंस में भारी गिरावट भारी संख्या में इन्वेस्टर्स के नाखुश होने का संदेश दे रही है। लेकिन दोस्तों वहीं इस पर कुछ क्रिटिक्स ने आलोचना की है। उनका कहना है कि इससे उन्हें सेंट्रलाइज्ड फील हुआ है, क्योंकि दोस्तों जब हम डिजिटल करेंसी की बात करते हैं तो ये पूरी तरह से डिसेंट्रलाइज्ड होता है। वहीं कुछ क्रिटिक्स ने ये भी सवाल खड़े किए हैं कि धीरे धीरे बढ़ाने के बजाय इसकी कीमत एकदम से तीस गवे तक क्यों बढ़ा दिया गया। हालांकि कुल मिलाकर यह आसानी से समझा जा सकता है, मतलब ये जो स्टेप लिया गया है वो पूरे बोर्ड के इन्वेस्टर्स को अफेक्ट कर रहा है। दोस्तों, क्रिप्टो न्यूज़ की अगली खबर रसिया से है। आपको बता दें कि रसिया के जो डेप्यूटी फाइनेंस मिनिस्टर हैं उन्होंने कहा है कि रसिया क्रिप्टो पर पूरी तरह से बैन लगाकर चाइना के नक्शे कदम पर नहीं चलने वाला है। दोस्तों, रसिया के जो डेप्यूटी फाइनेंस मिनिस्टर हैं उन्होंने कहा है कि रसिया में क्रिप्टो पेमेंट्स जो है उस पर अभी बैन लगा हुआ है, लेकिन रसिया के लोग जो है वो बिटकॉइन जैसे कि मतलब बिटकॉइन जैसे डिजिटल करेंसी जो है वो खरीद और बेच सकते हैं। बता दें कि रसिया में जनवरी के महीने में एक लॉ के तहत Crypto currency पेमेंट्स पर बैन लगाई गई थी, लेकिन वहीं अब यहाँ के लोगों को डिजिटल करेंसी से ट्रेड करने की इजाज़त दे दी गई है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते होंगे कि हाल ही में चाइना के पीपल्स बैंक ऑफ चाइना ने ये घोषणा की थी कि चाइना में किसी भी तरह की crypto ट्रांजैक्शंस जो है वो इलीगल है। आपको बता दें कि एक अफवाह यानी कि र्यूमर फैली है कि दुनिया के जो सबसे लग्जरी होटल्स हैं उसकी ऊपरी मंजिलों पर जो इलाइट क्लब्स बने हुए हैं उसके पीछे के रूम्स में एक सर्टेन ग्रुप ऑफ पीपल यानी कि जो ये सर्टेन ग्रुप ऑफ पीपल्स में जो बिलियनर हैं वो एक साथ बैठते हैं और इस ग्रुप ऑफ पीपल्स में Dorsey, Elon Musk, Donald Trump जैसे नाम शामिल है। वो यहाँ पर एक साथ बैठकर पोलकर नाम का एक गेम है उसे खेलते हैं। लेकिन दोस्तों, ये एक अफवाह ही है, इसका कोई अभी सबूत नहीं मिला है। लेकिन कहा यह भी जा रहा है कि इस बिलियनरी गेम रूम के सिक्रेसी यानी कि गोपनीयता से जल्द ही पर्दा उठ सकता है। माना जा रहा है कि आने वाले सप्ताहों में इस गेम के वीडियो फुटेज पब्लिकली यानी कि सार्वजनिक हो सकता है, जिसे देखने के लिए हर कोई एक्साइटेड है, क्योंकि इसमें बिलियनरी जैसे कि इलन मस्क, डोनाल्ड ट्रंप जैसे लोग शामिल है। बिलियनरी गेम रूम पोलकर के होस्ट इस टेस्टनेट गेम को रिलीज करने वाले हैं। दोस्तों, बताया जा रहा है कि ये शायद पहला play to earn blockchain game है जो कि फ्री टू प्ले है, जिसमें कोई भी स्टार्टअप कॉस्ट नहीं लगता है, ना ही कोई हाई इथेरियम फी लगती है। यह सिंपली फ्री टू प्ले और फ्री टू अर्न होगा। दोस्तों, हम आपको इस पोलकर गेम के बारे में थोड़ा सा बता देते हैं। इस गेम मतलब ये गेम जो है वो पहला प्ले टू अर्न गेम है। बताया जा रहा है कि इसको पी के आर डॉलर की ओर से पावर्ड यानी कि संचालित किया गया है, जो कि चार अनरियल इंजन का यूज इमर्सिव और पावरफुल गेम प्ले के लिए करता है। दोस्तों, हम आपको बता दें कि पोलकर ने हाल ही में पॉलीगॉन के साथ पार्टनरशिप भी की है। अभी के क्रिप्टो न्यूज़ में इतना ही। क्रिप्टो न्यूज़ की दुनिया के तमाम बड़ी खबरों के अपडेट के लिए आप जुड़े रहें हमसे।